हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel North Indian food with Indu में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी सौंठ, गुड़ और इमली से बनाई जाने वाली चटनी। सौंठ और मसालों के साथ ये चटनी आमतौर पे शादियों में सर्व की जाती है और इसको आप स्टोर करके 15 से 20 दिनों तक के लिए रख सकते हैं। 15 से 20 दिनों तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है, लेकिन आप इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखें। इस चटनी को आप चाट, पकौड़ी, भल्ला पापड़ी के साथ मज़े से खा सकते हैं। तो आइए जल्दी से इस सौंठ वाली चटनी की recipe को शुरू करते हैं। तो इस चटनी को बनाने के लिए मैंने यहाँ डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया हुआ है। यहाँ मैं डेढ़ कप पानी में 200 ग्राम इमली को भिगा दूँगी और यहाँ इस पानी को मैंने गर्म होने के लिए रखा हुआ है और इसमें एक अच्छा सा बॉईल आने के बाद मैं गैस को बंद कर दूँगी और यहाँ 10 मिनट के लिए इस इमली को ऐसे ही भीगने के लिए छोड़ देंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ हमारी इमली अच्छे से भीग चुकी है तो अब हम इसे मसल मसल के अच्छे से एक बर्तन में छान लेंगे। तो यहाँ हमारा इमली का पानी रेडी है तो चलिए अब चटनी को बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ हमने पैन को कर लिया है गरम और इस इमली के पानी को हम इस पैन में डाल देंगे। तो जैसे ही इमली के पानी में एक बॉईल आना शुरू होगा तभी हम इसमें डाल देंगे 200 ग्राम गुड़। यहाँ मैंने गुड़ को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया हुआ है, जिससे कि ये आसानी से और जल्दी से घुल जाए। तो यहाँ हमारा गुड़ भी इमली के पानी के साथ अच्छे से घुल चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे आधी कटोरी चीनी और इस चटनी को बनाते समय हम फ्लेम को बिल्कुल मीडियम पर ही रखेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, दो चम्मच सौंठ का पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला पाउडर। तीखेपन के लिए इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच देगी मिर्च पाउडर। इससे जो चटनी है उसमें कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी। बहुत ज़्यादा मिर्च ऐड नहीं करेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच काला नमक और इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे, जिससे कि इसमें बॉईल प्रॉपरली आता रहे। हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और यहाँ मैंने ज़रा सा फूड कलर का इस्तेमाल किया है। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करते हुए इसे पाँच से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे, जब तक कि हमारी चटनी की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं कि हमारी चटनी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है और ये अच्छे से पक चुकी है। तो इस स्टेज पे हम गैस को कर देंगे बंद, क्योंकि ये अभी ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाएगी। और अब हम इसे निकाल लेंगे एक दूसरे बर्तन में।
तो यहाँ आप इस चटनी की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। ये चटनी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है और हम इसे जब टेढ़ा करेंगे तो इस चटनी में बिल्कुल भी पानी नहीं नज़र आएगा। तो यहाँ अब हम ऊपर से डाल देंगे ड्राई रोस्ट किए हुए कुछ खरबूजे के बीज और इन बीज को डाल के हम अच्छे से मिक्स कर देंगे चटनी के साथ। आप चाहे तो इसमें कटे हुए केले, अनारदाने या फिर आप अंगूर भी डाल सकते हैं। इस चटनी को आप भल्ला पापड़ी, चाट, पकौड़े किसी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं और इस चटनी का मज़ा ले सकते हैं। आप भी इस चटनी को ज़रूर बनाएँ और मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल भी ना भूलें कि कैसी लगी आपको ये गुड़ इमली वाली Sonth ki Chutney. और अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें लेटेस्ट अपडेट्स तुरंत पाने के लिए। सो thanks for watching. मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई recipe के साथ।